नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra. आइए जानते हैं आज क्या है आपके तारे का संदेश, आपके नाम बताएंगे आपकी राशि के अनुसार। साथ ही आज के उपाय में होगा आपके लिए बहुत ही खास उपाय। तो जल्दी से शुरू करते हैं कार्यक्रम। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 30 जुलाई 2023 दिन रविवार, श्रावण मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, द्वादशी तिथि रहेगी सुबह दस बजकर चौंतीस मिनट तक, फिर त्रयोदशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मूल नक्षत्र रहेगा रात को नौ बजकर बत्तीस मिनट तक, फिर पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा धनु राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य कर्क राशि में विराजमान हैं। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा दोपहर 12 बजे से दोपहर बारह बजकर चौवन मिनट तक। जो भी शुभ काम, महत्वपूर्ण काम आपको करना है, आप अभिजीत मुहूर्त में करेंगे तो कार्यों के सफल होने की संभावना ज्यादा रहेगी। राहु काल का समय होगा शाम को पाँच बजकर बत्तीस मिनट से शाम को सात बजकर चौदह मिनट तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए राहु काल में कोई भी जरूरी काम ना करें। दिशा शूल है पश्चिम दिशा, तो पश्चिम दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वालों को आज शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी। परिवार की परेशानी दूर होगी। आपके खर्चे बढ़ सकते हैं, उन्हें कंट्रोल में रखने की कोशिश करें। वाणी का प्रयोग सोच समझकर करने से लाभ होगा। शुभ रंग लाल। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। वृष राशि। वृष राशि वालों का मनोबल ऊंचा रहेगा। आत्मसम्मान आपका बढ़ेगा। किसी काम को लेकर क्रोध ना करें। धैर्य से काम करने से फायदा होगा। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को एक किलो आटा दान करें। मिथुन राशि। वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। मेहनत का फल मिलेगा। किसी बात को लेकर मन में टेंशन रहेगी। सेहत आपकी ठीक रहेगी। शुभ रंग हरा। उपाय, ओम नमः शिवाय का एक माला यानी 108 बार जाप करें।
कर्क राशि, रिश्तेदारों से मुलाकात होगी, मन आपका खुश रहेगा, परिवार से सहयोग प्राप्त होगा। नेगेटिव विचार वाले लोगों से दूर रहें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। सिंह राशि, जीवन में सुख बढ़ेगा, धन प्राप्ति के लिए प्रयास बढ़ाना होगा। विदेश से संबंधित कार्यों में सफलता मिलेगी। खर्च बढ़ने से पैसों को लेकर चिंता रहेगी। शुभ रंग हल्का लाल। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। कन्या राशि, परिवार के साथ वक्त बीतेगा, आपका कोई भी काम नहीं रुकेगा। व्यापार में तरक्की के योग हैं। आलस्य की वजह से कोई भी काम ना छोड़ें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, गणेश जी की आरती करें। अब वक्त हो गया है सवाल लेने का। यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहां से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है अंकित सोम। अंकित सोम जी ध्यान से सुनिएगा, आपका सवाल ले रहे हैं। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 19 अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे, सुबह चार बजे मेरठ उत्तर प्रदेश का जन्म है। अंकित सोम का सवाल यह है कि इन्हें नौकरी कब मिलेगी। अंकित जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। अभी आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। आपकी कुंभ लग्न की कुंडली है और सिंह राशि है। आपका जन्म पूर्व फागुनी नक्षत्र के तृतीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी मंगल की महादशा चल रही है जो जून 2021 से शुरू हुई है और ये जून 2028 तक चलेगी। और मंगल की महादशा में बृहस्पति की अंतर्दशा चल रही है जो दिसंबर 2022 से शुरू हुई है और ये नवंबर 2023 तक चलेगी। तो मंगल की महादशा में बृहस्पति की अंतर्दशा चल रही है। आइए आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। देखिए, आपकी कुंडली में जहां ये 11 नंबर लिखा हुआ है ये है कुंभ लग्न और कुंभ लग्न का स्वामी शनि 18 डिग्री का बैठा हुआ है सेकंड हाउस में केतु के साथ।
प्रोफेशन का जो स्थान माना जाता है यह है दसवां घर, जहां आठ नंबर लिखा है और दसवें घर का स्वामी मंगल तेईस डिग्री का बैठा है सातवें घर में चंद्रमा के साथ सूर्य की राशि में। आपकी कुंडली के हिसाब से जॉब प्राप्ति का समय चल रहा है। यदि आप प्रयास तेज करेंगे तो अभी से लेकर दिसंबर 2023 के पहले पहले, यानी आगे आने वाले कुछ महीनों के अंदर आपको जॉब मिल जाएगी। बस अपनी तरफ से प्रयास बहुत तेज कर दीजिए, कोशिशें बढ़ा दीजिए और जो उपाय बताने जा रहे हैं बड़ी गंभीरता से ये उपाय कर लीजिए। क्या करना है? कर्म स्थान का स्वामी मंगल है तो हनुमान जी की पूजा करिए, प्रतिदिन हनुमान चालीसा पढ़िए। मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर जरूर जाना है। अपने घर से बेसन के लड्डू बनवा लें, बेसन की बर्फी बनवा लें। घर पे नहीं संभव है तो बाजार से भी ले सकते हैं और हनुमान जी को भोग लगा करके गरीबों को प्रसाद बांटें। एक उपाय तो ये करना है। दूसरा उपाय, शनिवार के दिन सुंदरकांड का पाठ करें, हनुमान जी की आरती करें और निवेदन करें कि जो भी परेशानी आ रही है जॉब में वो दूर हो और जल्दी नौकरी लग जाए। ये दो उपाय करना शुरू करिए, बहुत जल्दी आपकी इच्छा पूरी होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात तुला राशि की। सुख सुविधाओं पर तुला राशि वालों का खर्च बढ़ेगा, आमदनी के साधन भी बनेंगे। सेहत का ख्याल रखना होगा। जल्दबाजी में फैसला करने से बचें। शुभ रंग सिल्वर कलर। उपाय, किसी गरीब को एक किलो आटा दान करें। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों का आत्मविश्वास बढ़ेगा। धन लाभ के योग हैं। अहंकार की वजह से नुकसान हो सकता है, सावधान रहें। किसी बात को लेकर लोगों से ना उलझें। शुभ रंग मरून। उपाय, कम से कम तीन गरीबों को भोजन दान करें। धनु राशि। तरक्की के रास्ते बनेंगे। मित्रों से मुलाकात होगी। मन की इच्छा पूरी होगी। दाम्पत्य जीवन में मधुरता रहेगी। शुभ रंग पीला। पीले रंग का आज आप उपयोग करेंगे तो आपका लक और बढ़ जाएगा। उपाय, गरीबों को फल दान करें। मकर राशि। मकर राशि वालों को भाग्य का साथ मिलेगा। पार्टनरशिप में काम करने से लाभ होगा। आपकी मेहनत का अच्छा फल प्राप्त होगा। फैसले करने में देरी ना करें। सेहत आपकी ठीक रहेगी। शुभ रंग आसमानी। उपाय, किसी गरीब को एक किलो गुड़ दान करें।
कुंभ राशि, कहीं दूर से शुभ समाचार प्राप्त होगा। धन लाभ के रास्ते में आ रही बाधाएं दूर होंगी। पैसा कमाने के लिए और मेहनत करना होगा। परिवार से सहयोग मिलेगा। शुभ रंग सफेद। उपाय, गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करें। मीन राशि, अपने ज्ञान को महत्व दें और आपके ज्ञान को महत्व मिलेगा भी। लोग आपसे सलाह मांगने आएंगे। कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी। क्रोध से बचना होगा। शुभ रंग केसरिया। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। अब वक्त है आज के उपाय का। यदि आप जॉब कर रहे हैं और जॉब में प्रमोशन नहीं मिल रहा है तो ये उपाय करिए। क्या करना है? रविवार से शुरू करके प्रतिदिन भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। मंत्र नोट करिए, ओम घृणि सूर्याय नमः। इस मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जाप करें। रविवार के दिन कम से कम 5 गरीबों को शुद्ध शाकाहारी भोजन दान करें। ये उपाय करना शुरू करिए। भगवान सूर्य की कृपा से बहुत जल्दी आपको प्रमोशन मिलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन बहुत शुभ हो। नमस्कार।